नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोरोना की दूसरी लहर में ही क्यों आ रहे ब्लैक फंगस? देश में कोरोना की दूसरी वेव के दौरान ब्लैक फंगस के नए मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। हालांकि इसके संक्रमण की रोकथाम के लिए केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शासकों से एहतियात कदम उठाने के निर्देश दिए हैं। इस बीच एक अहम सवाल यह भी पैदा होता है कि आखिर दूसरी वेव में ही ब्लैक फंगस के मामले क्यों आ रहे हैं। बता दें, नीति आयोग के सदस्य और केंद्र सरकार की ओर से गठित कोविड टास्क फोर्स के प्रमुख डॉक्टर वी के पॉल ने कहा है कि कोरोना के मरीज के इलाज के दौरान स्टेरॉयड के धड़ल्ले से इस्तेमाल ने इस फंगस इन्फेक्शन को बढ़ाने में मदद की है। हालांकि डॉक्टर पॉल ने यह भी कहा कि स्टेरॉयड कोरोना के मरीज की जान बचाने में कारगर है, लेकिन मरीजों के इलाज के दौरान अनावश्यक रूप से इसका हैवी डोज देना खतरनाक साबित हो रहा है। 25 और 26 मई को भारी बारिश। राज्य के कई इलाके में 25 और 26 मई को भारी बारिश के आसार हैं। इसको लेकर मौसम केंद्र की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि 25 मई को राज्य के दक्षिण पूर्वी भाग में पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में भारी बारिश के आसार हैं। वहीं 26 मई को झारखंड के रांची, गुमला, खूंटी, पूर्वी एवं पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां में हजारीबाग, बोकारो, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज में कुछ स्थान पर भारी से बहुत भारी बारिश की संभावना है। घटते संक्रमण पर सीएम हेमंत ने कहा, मैं आपका अभिनंदन करता हूं। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि राज्य में रिकवरी रेट नब्बे प्रतिशत से ज़्यादा हो गई है। पिछले कुछ दिनों से संक्रमण दर भी चार प्रतिशत के आसपास बनी हुई है। ये आंकड़े कोरोना से हमारे संघर्ष में उत्साहवर्धक है और इसके लिए मैं स्वास्थ्य कर्मियों समेत कोरोना के खिलाफ मुहिम में लगे हर एक कर्मी और राज्य की जनता का अभिनंदन करता हूं। इसके साथ ही उन्होंने जोड़ा कि उनके मुताबिक कोरोना का पीक अभी पार नहीं हुआ है। जब तक राज्य में कोरोना से एक भी राज्यवासी की मौत हो रही है तब तक पीक है, खतरा है और हम ना तो खुश हो सकते हैं ना ही चैन से बैठ सकते हैं। झारखंड के सभी जिलों में जल्द बनेंगे बच्चों के लिए आईसीयू। झारखंड सरकार ने सूबे में तीसरे लहर में बच्चों के अधिकाधिक संक्रमण की संभावना को देखते हुए उससे निपटने की तैयारी तेज कर दी है। स्वास्थ्य विभाग के आईईसी के वरीय प्रभारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने बताया कि इसके तहत राज्य के सभी जिलों में अवस्थित कोविड डेजिग्नेटेड अस्पताल में बच्चों के आईसीयू बनाने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। उन्होंने कहा कि बच्चों के आईसीयू विशेष प्रकार के होते हैं, उसमें प्रयुक्त होने वाले वेंटिलेटर समेत अन्य उपकरण भी अलग तरह के होते हैं। इसे ध्यान में रखते हुए सभी जिलों के कोविड अस्पतालों में बच्चों के समुचित विशेषज्ञ उपचार के लिए सिक न्यूबॉर्न केयर यूनिट एवं पीडियाट्रिक आईसीयू बनाए जाएंगे।
कोरोना की दूसरी लहर में 30 डॉक्टरों ने गंवाई जान। कोरोना की दूसरी लहर में संक्रमित होकर झारखंड के 30 चिकित्सकों ने अपनी जान गंवाई है। बता दें, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन झारखंड ने इन चिकित्सकों की सूची जारी की है। आईएमए झारखंड के अध्यक्ष डॉक्टर ए के सिंह के अनुसार पहली लहर में भी 20 चिकित्सकों की मौत कोरोना संक्रमण से हुई थी। ई पास के नियम बदले, अब मोबाइल पर भेजे जाएंगे ओटीपी। झारखंड सरकार ने ई पास जारी करने के नियम में फिर से संशोधन किया है। बता दें, अब ऑनलाइन आवेदन करने वालों को ई पास लेने के लिए मोबाइल पर भेजे गए ओटीपी को भरकर वेरिफिकेशन की प्रक्रिया पूरी करनी होगी। इसके बाद ही उन्हें झारखंड सरकार के डैशबोर्ड में एंट्री मिलेगी। बता दें, यहां से वे अपनी व्यक्तिगत जानकारी भरकर ई पास जारी करवा पाएंगे। रूपा तिर्की मामला पहुंचा झारखंड हाईकोर्ट, सीबीआई जांच के लिए पिता ने की पीआईएल दाखिल। झारखंड के साहिबगंज की महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत का मामला अब हाई कोर्ट पहुंच गया है। बता दें, मृतका रूपा तिर्की के पिता देवानंद उरांव ने शनिवार को झारखंड हाई कोर्ट में क्रिमिनल रिट दायर कर पूरे मामले की सीबीआई से जांच कराने की मांग की है। इतना ही नहीं, अनुरंजन अशोक और तीर्थनाथ आकाश ने भी झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर कर इस मामले की सीबीआई जांच की मांग की है। झारखंड के गांवों में संक्रमण रोकने की कवायद शुरू, हर पंचायत में आइसोलेशन सेंटर। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों को संक्रमण के प्रसार को सीमित करने के लिए विशेष रूप से राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में संभावित कोरोना के मामले की पहचान करने के लिए डोर टू डोर अभियान की योजना बनाने और शुरू करने के निर्देश पर अमल की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। बता दें, झारखंड के तीन करोड़ लोगों की कोरोना से सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सखी मंडल की दीदियों सहित बड़ी संख्या में स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं और अन्य को घर घर जाकर सर्वेक्षण कार्य को सफल बनाने के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम 21 मई को शुरू हुआ। प्रशिक्षण राज्य के हर ब्लॉक में आयोजित किया गया है। चक्रवाती तूफान यास को लेकर झारखंड समेत तीन राज्यों में अठहत्तर यात्री ट्रेनें रद्द। तेईस से छब्बीस मई के बीच आने वाले चक्रवाती तूफान यास से निपटने के लिए दक्षिण पूर्व रेलवे गार्डन रीच कोलकाता ने बंगाल, उड़ीसा और झारखंड में अलर्ट जारी कर दिया है। इसके साथ ही रेलवे ट्रैक व संपत्ति की भारी नुकसान होने की आशंका जताते हुए राहत व बचाव कार्य के लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, यात्रियों की सुरक्षा के मद्देनजर बंगाल व उड़ीसा के इलाकों से चलने वाले गुजरने वाली अठहत्तर ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। झारखंड में दो हज़ार सैंतीस नए केस मिले हैं। झारखंड में इकतालीस मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या अड़तालीस सौ एक है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस हज़ार पाँच सौ छियासठ है। भारत में दो लाख चालीस हज़ार सात सौ छियासठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख निन्यानवे हज़ार दो सौ छियानवे है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या अट्ठाईस लाख चार सौ तीन है। भारत में तीन लाख चौवन हज़ार आठ सौ पच्चीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी उनचालीस सौ उनतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं।
झारखंड में दो हज़ार सैंतीस नए केस मिले हैं, जो बोकारो से एक सौ बासठ, चतरा इकतालीस, देवघर अट्ठासी, धनबाद एक सौ सत्ताईस, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम तीन सौ इक्यानवे, गढ़वा उनचालीस, गिरिडीह अंठावन, गोड्डा नौ, गुमला छियानवे, हजारीबाग एक सौ सात, जामताड़ा उन्नीस, खूंटी तीस, कोडरमा निन्यानवे, लातेहार उनचालीस, लोहरदगा छियानवे, पाकुड़ सात, पलामू एक सौ साठ, रामगढ़ अड़सठ, रांची दो सौ दस, साहेबगंज सत्रह, सरायकेला उनचालीस, सिमडेगा छियासठ, पश्चिमी सिंहभूम से छियासठ मरीज मिले हैं। झारखंड में उनचालीस सौ उनतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं, जो बोकारो से दो सौ तैंतीस, चतरा एक सौ चौरानवे, देवघर एक सौ उन्नीस, धनबाद तीन सौ पचहत्तर, दुमका अड़तीस, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ छियानवे, गढ़वा एक सौ, गिरिडीह एक सौ छः, गोड्डा इकतीस, गुमला एक सौ इक्कीस, हजारीबाग चार सौ तिरसठ, जामताड़ा सत्तर, खूंटी अस्सी, कोडरमा एक सौ आठ, लातेहार दो सौ चौरानवे, लोहरदगा बासठ, पाकुड़ एक, पलामू एक सौ छप्पन, रामगढ़ एक सौ तेईस, रांची तीन सौ एक, साहेबगंज जीरो, सरायकेला पचपन, सिमडेगा एक सौ इक्कीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ बयासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। वैक्सीन लेने के बाद प्रमाण पत्र पर मुख्यमंत्री की तस्वीर हो रामेश्वर उरांव। झारखंड प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष सह वित्त मंत्री ने कहा कि कोरोना वैक्सीन लेने के बाद प्रमाण पत्र पर प्रधानमंत्री की तस्वीर लग सकती है तो फिर मुख्यमंत्री की क्यों नहीं। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री खुद तस्वीर लगवाएँगे और मुख्यमंत्री को लगाने के लिए मना करेंगे, ये नहीं चलेगा। बता दें, पत्रकारों द्वारा Rupa तिर्की मौत मामले में सीबीआई जांच कराने की मांग किए जाने के संबंध में एक सवाल पर उरांव ने कहा कि इस मामले में झारखंड पुलिस लगातार छानबीन कर रही है, पुलिस जांच के बाद सरकार निर्णय लेगी। रांची के विभिन्न पंचायतों में तीस हजार छह सौ तिरसठ लोगों की हुई स्क्रीनिंग। ग्रामीण इलाकों में व्यापक तरीके से कोरोना संक्रमण के रोकथाम की शुरुआत कर दी गई है। बता दें, कोविड संक्रमण से लोगों को बचाने के लिए घर घर सर्वे और जांच का कार्य पंचायत स्तर से शुरू हो चुका है। बता दें, रांची जिला के विभिन्न प्रखंडों में पंचायत टास्क फोर्स की टीम सर्वे और जांच के लिए घर घर पहुंच रही है। बता दें, शनिवार को जिला के विभिन्न पंचायतों में तीस हजार छह सौ तिरसठ लोगों की मेडिकल स्क्रीनिंग की गई और इसमें सत्ताईस सौ उनासी लोगों का रैपिड एंटीजन टेस्ट किया गया। 18 प्लस के टीकाकरण में वकीलों को प्राथमिकता की मांग। राज्य के वकीलों ने 18 प्लस के टीकाकरण में वकीलों को प्राथमिकता देने की मांग की है। बता दें, राज्य के सभी जिलों के बार संघ ने इसकी मांग की है और बार काउंसिल और झारखंड हाई कोर्ट को इसके लिए पत्र लिखा है। बता दें, बार काउंसिल को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि 18 प्लस के टीकाकरण में सरकारी कर्मियों को प्राथमिकता दी जा रही है। सरकारी कर्मियों को बिना स्लॉट बुक कराए ऑन द स्पॉट रजिस्ट्रेशन कर टीका लगाया जा रहा है। इसका लाभ वकीलों को भी मिलना चाहिए। ऑक्सीजन प्लांट का उपयोग नहीं कर रही झारखंड सरकार, निशिकांत दुबे। गोड्डा के भाजपा सांसद निशिकांत दुबे ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर केंद्र सरकार के दिए ऑक्सीजन प्लांट के समुचित उपयोग नहीं करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि चार स्थानों पर ऑक्सीजन प्लांट रिम्स सदर अस्पताल रांची, एमजीएम अस्पताल जमशेदपुर और पीएमसीएच धनबाद में केंद्र सरकार ने मंजूरी किए थे, लेकिन झारखंड सरकार ने उन्हें स्थापित कर फंक्शनल बनाने पर ध्यान नहीं दिया।
दसवीं बोर्ड की परीक्षा नहीं होने से रिजल्ट जारी करना जैक के लिए बड़ी चुनौती। सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड की तर्ज पर झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की दसवीं की परीक्षा रद्द की जा सकती है। हालाँकि इस पर आधिकारिक फैसला नहीं हुआ है, लेकिन यदि ऐसा होता है तो रिजल्ट तैयार करना जैक के लिए बड़ी चुनौती होगी। इस सत्र में पढ़ाई बाधित रही। बता दें, रांची सहित जिला मुख्यालयों में ऑनलाइन माध्यम से कुछ हद तक कक्षाओं का संचालन हुआ, लेकिन सुदूरवर्ती इलाकों में पढ़ाई पूरी तरह से ठप रही। संक्रमण पर ब्रेक के लिए लोहरदगा में कोविड चेन ब्रेक अभियान का शुभारंभ। झारखंड के लोहरदगा जिले में कोरोना संक्रमण की दर पर नियंत्रण व इससे बचाव को लेकर शनिवार से कोविड चेन ब्रेक अभियान की शुरुआत कुडू प्रखंड से की गई। बता दें, कुडू प्रखंड की सभी चौदह पंचायतों में यह अभियान चलाया गया। अभियान के तहत चीरी पंचायत में चल रहे अभियान का नेतृत्व स्वयं उपायुक्त द्वारा किया गया। इस दौरान उपायुक्त सपरिवार चीरी पंचायत में मौजूद रहे। झारखंड के 12 जिलों में मोबाइल वैन से भी होगी कोरोना जांच। राज्य सरकार कोरोना जांच की गति बढ़ाने तथा अधिक से अधिक लोगों की जांच के लिए लगातार प्रयास कर रही है। इस कड़ी में अब मोबाइल वैन के माध्यम से भी लोगों की कोरोना जांच कराने का निर्णय लिया गया है। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड के आईईसी के वरीय नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी तथा आईडीएसपी के नोडल पदाधिकारी नमन प्रियेश लकड़ा ने शनिवार को संयुक्त रूप से बताया कि मोबाइल वैन से कोरोना जांच के लिए उन जिलों का चयन किया गया है जहां आबादी तथा संक्रमण अधिक है। इनमें रांची, धनबाद, गढ़वा, गुमला, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, देवघर, लातेहार, साहिबगंज, जामताड़ा तथा पाकुड़ शामिल हैं। रांची के तुपुदाना सब्जी बाजार बंद। कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को लेकर रांची जिला प्रशासन हाई अलर्ट में है। बता दें, स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह को लेकर प्रत्येक थाना क्षेत्र में मजिस्ट्रेट की नियुक्ति की गई है। बता दें, तुपुदाना ओपी क्षेत्र में कोविड नियमों के पालन के लिए सेवा के अधिकारी कृति कुमार को नियुक्त किया गया है। महिला फुटबॉल खिलाड़ी की मदद करे सरकार, महिला आयोग। राष्ट्रीय महिला आयोग ने आर्थिक तंगी के कारण ईंट भट्टे पर काम कर रही अंतर्राष्ट्रीय महिला फुटबॉल खिलाड़ी संगीता को मदद करने का निर्देश राज्य सरकार को दिया है। बता दें, एक ट्वीट पोस्ट के जरिए राष्ट्रीय महिला आयोग के संज्ञान में यह बात आई। राष्ट्रीय महिला आयोग ने जांच कराई तो पता चला कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर की खिलाड़ी संगीता के परिवार की हालत बेहद खराब है। कोरोना संक्रमितों की पहचान करेंगे पीडीएस दुकानदार। राज्य के जन वितरण प्रणाली दुकानदारों को भी कोरोना संक्रमित कार्डधारियों की पहचान करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, पीडीएस दुकानदारों को अपने क्षेत्र के कार्डधारियों से सर्दी, खांसी, बुखार, अन्य कोई लक्षण, सांस लेने में समस्या से लेकर वैक्सीन का पहला या दूसरा डोज लिया या नहीं, इसकी जानकारी लेकर देनी होगी। बता दें, खाद्य आपूर्ति विभाग की ओर से इसकी रिपोर्ट ली जा रही है। जो पीडीएस दुकानदार अपने क्षेत्र और कार्डधारियों की रिपोर्ट नहीं देते हैं और कोरोना संक्रमण से उनके घर में किन्हीं सदस्यों का निधन होता है तो इसके लिए जवाबदेही पीडीएस दुकानदारों को बनाया जाएगा।
दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए शिक्षक करेंगे पहल। ग्रामीण क्षेत्र के वैसे दिव्यांग बच्चे जो किसी कारण से शिक्षा से वंचित है, अब वे भी स्कूल में पढ़ सकेंगे। इसके लिए शिक्षकों को पहल करनी होगी। हाल ही में जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक की बैठक में शिक्षकों को इस संबंध में निर्देश दिया गया। बता दें, शिक्षकों से कहा गया है कि जिन गांवों में ऐसे दिव्यांग बच्चे हैं जो आर्थिक तंगी या अन्य कारणों से स्कूल से वंचित हैं, उन्हें शिक्षा से जोड़ा जाएगा। स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का उल्लंघन पर शनिवार को सात लाख दस हजार रुपया वसूला गया। झारखंड में कोरोना के संक्रमण को रोकने के लिए सरकार की ओर से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह लागू किया गया है। बता दें, स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का सख्ती से पालन कराने के लिए झारखंड पुलिस दिन रात जुटी हुई है। पुलिस की ओर से सरकार के दिशा निर्देशों का कड़ाई से पालन कराने के लिए लगातार विशेष अभियान चलाया जा रहा है। इसी क्रम में शनिवार को राज्य के नौ सौ बयासी स्थानों पर पुलिस की ओर से जाँच अभियान चलाया गया। जाँच के क्रम में एक हजार ग्यारह लोगों को सरकार की ओर से जारी निर्देशों का उल्लंघन करते हुए पकड़ा गया। इनमें चार लाख पच्चीस हजार आठ सौ रुपये जुर्माना वसूला गया। साथ ही सार्वजनिक स्थान पर बिना मास्क पहने छत्तीस सौ बासठ लोगों की जांच की गई। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.